90 का दशक वो दौर था जब लोगों की जिंदगी दो चार टेलीविजन के चैनलों पर अटकी हुई थी। तब के दिनों में हर घर की पसंद washing powder nirma की यादें शायद ही आज आप भूले हों। अगर मैं कहूं washing powder nirma तो आज भी आपके दिमाग में 90 के दशक का nirma का विज्ञापन आंखों के सामने आ जाता होगा,
जया और सुषमा सबकी पसंद Nirma, washing powder Nirma.
जिसका जिंगल आज भी लोगों के जहन में जिंदा है। आपने जरूर गौर फरमाया होगा कि Nirma washing powder के पैकेट पर एक लड़की सफेद फ्राक पहने नजर आती है, लेकिन क्या आपने कभी इस बात को जानने की कोशिश की है कि आखिर ये लड़की कौन है और इस लड़की के nirma के पैकेट पर छपी होने के पीछे की सच्चाई क्या है? इस लड़की की कहानी बहुत ही दिलचस्प और दुख भरी है, तो दिल थाम के देखिए ये वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियोज के लिए। यह कहानी 1969 की है। Nirma washing powder के निर्माता karsanbhai की एक बेटी थी जिससे वो बेहद प्यार करते थे। वैसे तो उनकी बेटी का नाम निरुपमा था, लेकिन वो प्यार से अपनी बेटी को nirma कहकर बुलाते थे। हर एक बाप की तरह karsanbhai भी अपनी बेटी को आंखों से ओझल नहीं होने देते थे, लेकिन किस्मत पर किसका वश चलता है। एक दिन कहीं जाने के दौरान निरुपमा का एक्सीडेंट हो गया और उसकी मौत हो गई। इस घटना से karsanbhai इतना टूट गए कि उन्हें संभलना मुश्किल हो गया था। karsanbhai हमेशा से ही ख्वाहिश रखते थे कि उनकी nirma बड़ी होकर खूब नाम कमाए, लेकिन अचानक मौत हो जाने से उनका यह ख्वाब पूरा नहीं हो सका। लेकिन वो इस बात को ठान चुके थे कि nirma को वो अमर कर देंगे, इसीलिए उन्होंने वॉशिंग पाउडर की शुरुआत की और उसका नाम nirma रखा और अपनी बेटी की फोटो भी लगाई। आगे चलकर nirma ब्रांड देश भर में छा गया और एक ऐसा समय आया कि पूरे भारत में nirma detergent powder का एक छत्र राज चला। उसके बाद कई डिटर्जेंट पाउडर मार्केट में आए, जिसमें Surf, Excel, Henko, Ariel, Wheel तथा घड़ी जैसे डिटर्जेंट पाउडर शामिल थे। तो ये थी washing powder nirma की पूरी कहानी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे हमें मोटिवेशन मिले और अधिक वीडियोस बनाने के लिए। Thank you.